दोस्तों मेरा नाम है Amit Pandey और आज हम लोग डिस्कस करेंगे calculation की पांच amazing tricks. चलिए शुरू करते हैं। Number one number one tricks पहले मैं आपको बताऊंगा कि किसी नंबर को इलेवन से अगर मल्टीप्लाई करना हो तो ये आपको आता होगा, मैं मान के चलता हूँ, नहीं आता तो मैं बता भी देता हूँ। जैसे मान लो कोई पूछे कि seven twenty three into eleven, तो एक तो है कि आप करते रहिए रहो, टेन प्लस वन का भी कर सकते हो। दूसरा यहाँ लिखो तीन तीन दो पाँच और सात दो नौ, ठीक है। यहाँ देखो पहले तीन, इन दोनों को ऐड करो फाइव, इन दोनों को ऐड करो नाइन और लास्ट में ये seven, seven nine five three, right. This is the first thing. लेकिन अगर मान लो इसी नंबर को मुझे मल्टीप्लाई करना हो फोर्टी फोर से, तो ये टफ हो सकता है। तो मैंने यहाँ पहले फोर ले लो, चार से मल्टीप्लाई कर लो, तो twenty eight hundred plus one eighty, twenty eight hundred eighty plus twelve, twenty eight hundred ninety. ऐसे भी कह सकते हो कि भाई मैंने इसको ऐसे लिखा ऐसे लिखा क्योंकि इलेवन मेरे को पसंद है, इलेवन का मेरे को ट्रिक पता है। लेकिन मैं पहले यहाँ फोर से मल्टीप्लाई करूंगा तो मेरा आएगा twenty eight hundred, twenty three four ज़ा नाइनटी टू, तो two eight nine two into eleven. तो देखोगे तो two eight nine two into eleven. अब इलेवन से मल्टीप्लाई करना तो आसान है, तो हमने दो लिखा, नौ दो ग्यारह के एक लिखा, यहाँ दो लिखा, nine two eleven one carry one, और नौ आठ सत्रह एक अट्ठारह के एक लिखा, आठ दो दस से ग्यारह के एक लिखा, दो की जगह तीन लिखा, three one eight one two. तो ये आपका आंसर होता है। और इस तरह से जैसे मान लो कि इलेवन का सा कोई भी नंबर आता है, जैसे कोई पूछे हमसे कि one fifty three into seventy seven, तो आप इसको इस तरह से करिए, पहले सेवन से मल्टीप्लाई करिए, बाद में इलेवन से करिए। इलेवन में क्या होता है, बस डिजिट्स को ऐड करते चलिए। जैसे one fifty three into seven मैं कर देता हूँ, हमने लिखा सेवन हंड्रेड, यहाँ पे <clears throat> let me change the colour, तो मैंने लिखा सात सौ और fifty into seven three fifty, one thousand fifty, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, तो वन थाउजेंड फिफ्टी में ट्वेंटी वन जोड़ोगे तो वन थाउजेंड सेवेंटी वन आएगा ना, और उसको इलेवन से मल्टीप्लाई कर देना। तो फिर यहाँ पे लिखना एक सात एक आठ और seven zero seven zero one one और लास्ट में वन, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। तो ये ट्रिक है जो हम यूज करा करेंगे। तो जब भी कभी इलेवन मिलता है we will do like this. ये नंबर वन ट्रिक थी। अच्छा, मैं बात करता हूँ नंबर टू ट्रिक की। नंबर टू ट्रिक ये है कि जैसे seven into thirteen into eleven ये वन थाउजेंड वन होता है, तो आप इसको हमेशा ध्यान रखिएगा कि सात तेरह ग्यारह एक हजार एक होता है। तो इस ट्रिक से अब क्या बेनिफिट क्या होगा हमें, जैसे मान लो हमसे कोई पूछ ले यार seventy seven into ninety eight, तो हमें पता है कि यार ये सेवेंटी सेवन और नाइन्टी एट मतलब यहाँ पे थर्टीन और मिल जाएगा तो वन थाउजेंड वन हो जाएगा। तो हम ऐसे भी कर सकते हैं कि यहाँ पे इंटू थर्टीन और डिवाइड बाई थर्टीन, एक तो ये तरीके यूज कर सकते हो आप। दूसरा इसमें सबसे जो फायदेमंद चीज होती है वो इस ट्रिक से निकल के आती है। जैसे मान लो कि तीन डिजिट का कोई नंबर है, और रिपीट हुआ हो, जैसे मैं लिखता हूं nine sixty eight into one thousand one, देखा देखना ध्यान से, तो इसको क्या लिखोगे nine six eight nine six eight, तो nine six eight nine six. अब ये बात पक्की हो गई कि ये नंबर किससे कटेगा, तो ये नंबर सेवन से कटेगा, थर्टीन से कटेगा, इलेवन से कटेगा और वन थाउजेंड वन से कटेगा। तो आप डायरेक्टली बोल देना कि ये नौ सौ अड़सठ इंटू वन थाउजेंड वन है और ये वन थाउजेंड वन सेवन से थर्टीन से इलेवन से कटता है। मतलब अगर तीन डिजिट के तीन डिजिट का नंबर दो बार रिपीट हुआ तो डायरेक्टली आप कहेंगे कि ये नंबर हमेशा इनसे कटेगा और वन थाउजेंड वन से करेगा। तो ट्रिक टू रिमेंबर सेकेंड। अच्छा दोस्तों, इस पे मैं आपको बोलता हूं कि चलो यार एक तीसरे तीसरे ट्रिक क्या डिस्कस करते हैं। तो तीसरी ट्रिक ये होती है कि जैसे थर्टी सेवन इंटू थ्री ये आपका ट्रिपल वन होता है। अब कोई भी नंबर हो, जैसे मान लो सिक्स हो, यहाँ पे आप ये मान के चलिए कि थर्टी सेवन से कटेगा क्योंकि तीन बार, अगर ट्रिपल सेवन में बोलूं तब भी कटेगा क्योंकि तीन बार है, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं ना ट्रिपल वन। तो तीन डिजिट का नंबर अगर सेम रिपीट हो रहा है तो थर्टी सेवन से कटेगा, मतलब सेम डिजिट में। अच्छा, ये मैं इसको मैं कह रहा हूं ट्रिक नंबर तीन, इसको रिमेंबर रखिएगा, याद रखिएगा, ताकि जब आप सवाल करेंगे डी आई में, अरिथमेटिक में, तो वहां पे डायरेक्टली यूज हो जाएगा। अच्छा, इसी को मैं ट्रिक नंबर फोर में बनाता हूं। अब देखिएगा, दो को ट्रिक नंबर दो को ट्रिक नंबर तीन को कंबाइन कर रहा हूं। तो एक बात आप देखोगे कि ट्रिपल, अगर मैं बोलूं ट्रिपल एट और ट्रिपल एट, तो इसको तो मैं ये भी लिख सकता हूं कि triple eight into thousand one. तो अब मुझे पता है ये वाला तो थर्टी सेवन से कटेगा, तो ये वाला थ्री से थर्टीन से कटेगा, इलेवन से कटेगा, सेवन से कटेगा। तो मतलब अगर छह डिजिट का कोई नंबर है कहीं पे भी, तो सबसे पहले आप ये मान लीजिएगा कि वो थर्टी सेवन से, थर्टीन से, इलेवन से, सेवन से पूरा डिविजिबल होगा। तो कहीं पे आपको ऐसा नंबर मिलेगा तो आप जरूर उसको देखेगा और उसको मान के चलेगा कि यार ये तो नंबर वन थाउजेंड वन से इजीली डिविजिबल हो जाएगा। तो ये थी दोस्तों ट्रिक नंबर फोर। कोई भी नंबर आपको मिले ऐसे तीन बार पांच कहीं पे भी लिखा हो, आप तुरंत समझ जाइएगा कि यार ये तो triple five into one thousand one है और इसको तो पांच इंटू ट्रिपल वन भी कह सकता हूँ, यानी ये seven into thirteen into eleven भी कह सकता हूँ। तो जो चीज़ इतनी भयंकर लगेगी आप उसको छोटा कर सकते हैं। चलिए बात करते हैं ट्रिक नंबर पांच की दोस्तों। तो ट्रिक नंबर पांच ये है कि जब कोई नंबर आपके सामने होता है, जब भी कभी कोई नंबर आपके सामने आता है तो आप उसको ब्रेक एंड रूल करिए मल्टीप्लिकेशन में, ब्रेक एंड रूल। जैसे मान लीजिए आपसे पूछा जाए thirty five into sixty eight, आप simple seventy into thirty four लिख लीजिए तुरंत। यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई किया, यहाँ दो से डिवाइड किया। इस रूल को अपना मतलब दिमाग में, मस्तिष्क में बैठा लीजिए, तोड़ना और राज करना। जब भी कभी ऐसा नंबर आएगा, और अच्छे नंबर उठाइए। जैसे आपको मुझे मान लो मल्टीप्लिकेशन के लिए मिला मैं आपको समझाता हूँ कि ninety two into eighty four into fifty five. अब मान लो मुझसे कोई पूछ रहा है तो मैं क्या करूँगा, अब यहाँ से मैं फोर निकाल लूंगा, यहाँ से या यहाँ से दो निकाल के इसको एक सौ दस कर दिया, ये फोर्टी टू हो गया मेरा, ये मेरा नाइन्टी टू हो गया। अब यहां से अब कैसे मल्टीप्लाई हुआ देखते रहिएगा। मुझे पता है ये किसी को भी मल्टीप्लाई कर सकता है क्योंकि इसकी ट्रिक मैंने ट्रिक नंबर वन में डिस्कस करा था। अब यहां पे थोड़ी सी कहानी बनेगी, तो मैं यहां से छह इंटू सात तो नाइन्टी टू इंटू छह कर लो, तो जब नाइन्टी टू इंटू सिक्स करूंगा तो कितना आएगा कि छह दूनी बारह के दो, छह नौ चौवन एक पचपन, फाइव फिफ्टी टू। अब सेवन से मल्टीप्लाई करूंगा, सात दूनी चौदह कैरी एक, सात पंचे पैंतीस एक छत्तीस, सात पंचे पैंतीस तीन अड़तीस, अड़तीस सौ चौसठ इंटू डबल वन जीरो। अब मैं यहाँ पे क्या कर देता हूँ, जीरो लगा देता हूँ यहाँ पे। अब इलेवन से मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे चार लिखा जाएगा, छह चार दस के जीरो, छह आठ छह चौदह एक पंद्रह और आठ तीन ग्यारह एक बारह, तीन एक चार। तो ये मेरा आंसर हो गया four two five zero four zero. तो आप देखिए कि जो चीज आपको लगती है कितने टफ है, एग्जैक्टली वो इतना टफ नहीं होता है दोस्तों, एनालाइज करना पड़ता है, समझना पड़ता है। तो उम्मीद करता हूँ ये पांचों रूल आपको समझ में आए होंगे। आप इनकी प्रैक्टिस करिए, नॉर्मल लाइफ में इम्प्लाई करिए, जरूर आपको इससे बेनिफिट मिलेगा। सो thank you guys, ध्यान रखिए अपना, मेहनत करिए, इस टाइप के और भी ट्रिक्स को, इस टाइप की ट्रिक्स को क्वेश्चंस में अप्लाई करिए। अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिएगा। Thank you, thanks for watching, take care, bye.